नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे धर्म के प्राचीन शास्त्रों में कहा गया है कि मनुष्य की आदतें उसके स्वास्थ्य को प्रदर्शित करने के साथ ही उसके भविष्य और गुण दोष की भी जानकारी देती है। अर्थात किसी भी मनुष्य की अच्छी या बुरी आदतों से उसके गुण एवं दोषों का पता चलता है। कई बार तो मनुष्य की कुछ अच्छी आदतें भी उसके ऊपर किसी प्रकार का दोष होने का संकेत देती है और मनुष्य के अंदर बुरी आदतें भी अनेक दोषों के कारण निर्माण होती है, जो धीरे धीरे उसका पतन कर डालती है। इसीलिए जल्दी ही इन दोषों का निवारण करना आवश्यक होता है, अन्यथा उस मनुष्य को धन, परिवार, व्यापार और भाग्य आदि से जुड़ी अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। शास्त्रों के अनुसार मनुष्य तीन प्रकार के दोषों से पीड़ित हो सकता है। पहला है कुंडली दोष, दूसरा है ग्रह दोष और तीसरा है पितृ दोष। इन तीनों में से सबसे अधिक प्रभावशाली पितृ दोष को ही माना गया है। garud puran में भगवान Shri krishna ने पितृ दोष के विषय में गरुड़ जी को बहुत ही महत्वपूर्ण बातें बताई है और पितृ दोष निवारण के उपाय भी बताए हैं। पितृ दोष के कारण मनुष्य का व्यापार और परिवार दोनों ही नष्ट हो जाते हैं। वह मनुष्य किसी भी काम को शांति और एकाग्रता से नहीं कर पाता है। पितृ दोष से जो पीड़ित होता है उसके घर में हमेशा पारिवारिक कलह, झगड़े, तनाव, अशांति आदि समस्याएं निर्माण होने लगती है। उसके द्वारा शुरू किया हुआ हर कार्य बिगड़ जाता है। अचानक ही धन का खर्च होने लगता है। समाज में मान सम्मान में कमी आती है। कार्यस्थल पर अपमान का सामना करना पड़ता है। Shri krishna कहते हैं, जिस मनुष्य को उसके पूर्वजों का आशीर्वाद नहीं मिलता है वह जीवन में कभी सफल नहीं हो पाता। मनुष्य को उन्नति के लिए पूर्वजों के आशीर्वाद की अत्यंत आवश्यकता होती है, किंतु पितृ दोष के कारण मनुष्य का जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। उसे बार बार असफलता का मुंह देखना पड़ता है। इसीलिए पितृ दोष को शांत करना अत्यंत आवश्यक होता है। दोस्तों, कई लोगों के पास कुंडली न होने के कारण उन्हें पितृ दोष का पता नहीं चलता है, लेकिन शास्त्रों में ऐसे लक्षणों के बारे में बताया गया है, अगर किसी व्यक्ति में यह लक्षण दिखाई दे तो उस व्यक्ति पर पितृ दोष है, ऐसा समझना चाहिए। शास्त्रों में पांच आदतों के बारे में बताया गया है, अगर व्यक्ति में ये आदतें दिखाई दे तो वह पितृ दोष से पीड़ित है, उसे तुरंत ही पितृ दोष को शांत करने के लिए उपाय करने चाहिए। आज हम आपको उन्हीं पांच आदतों के बारे में बताने जा रहे हैं जो पितृ दोष के कारण निर्माण होती है। साथ ही जानेंगे पितृ दोष को शांत करने के लिए कौन से उपाय करने चाहिए। अगर आप में इनमें से एक भी आदत हो तो आप यह उपाय अवश्य करें। सबसे पहली आदत, दोस्तों, जिन लोगों को पितृदोष होता है उनमें एक आदत सामान्य होती है।
वो इंसान दिन भर अपने नाखूनों को खाता रहता है, अर्थात जो इंसान हर समय नाखून को चबाता रहता है वह पितृदोष से पीड़ित होता है। नाखून चबाना पितृदोष से पीड़ित होने वाले इंसान का एक लक्षण होता है। इतना ही नहीं, हमारे शास्त्रों में माना जाता है कि नाखून चबाने की आदत विरासत में प्राप्त होती है। अगर कोई भी व्यक्ति नाखून चबाता रहता है तो उसके पूर्वज अवश्य ही उससे क्रोधित होंगे या उससे संपर्क करने की कोशिश कर रहे होंगे। इतना ही नहीं, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नाखून चबाने से उस इंसान का सूर्य भी कमजोर हो जाता है, जिससे पितृदोष की पीड़ा और भी अधिक बढ़ जाती है। नाखून चबाने के अलावा पितृदोष से पीड़ित व्यक्ति को एक दूसरी आदत ये भी होती है, वह दिन भर बिना किसी वजह के सिर को खुजलाता रहता है या फिर दाढ़ी को खुजाता रहता है। सिर को खुजाना उसकी एक आदत बन जाती है, चाहे कोई परेशानी हो अथवा ना हो, वह अकारण ही अपना सिर खुजलाता रहता है। शास्त्रों में कहा गया है, जो व्यक्ति सिर को अकारण ही खुजलाता है वह पितृ दोष से पीड़ित होता है और उसकी धन संपत्ति भी धीरे धीरे नष्ट हो जाती है। कारण ही जमीन पर रेखाएं खींचना या बैठे बैठे ही जमीन को कुरेदना अशुभ लक्षण होता है। इससे मनुष्य की आयु कम होने लगती है। इसके अलावा शास्त्रों में एक और लक्षण के बारे में बताया गया है कि जो व्यक्ति दिन भर अपने गुप्त अंगों को स्पर्श करता रहता है अथवा खुजलाता रहता है, उसे स्थान और समय का ज्ञान नहीं रहता। वह किसी भी स्थान पर अपने गुप्त अंगों को खुजलाता रहता है तो यह लक्षण पितृ दोष के कारण ही प्रकट होता है। दोस्तों, मनुष्य के बैठने के तरीके से भी पता चलता है कि उस पर किसी प्रकार का दोष है। शास्त्रों के अनुसार अगर कोई व्यक्ति बड़े बुजुर्गों के सामने असहज तरीके से बैठता है अथवा टांग पर टांग रखकर बैठता है तो वह भी पितृ दोष से पीड़ित होता है, क्योंकि ऐसा व्यक्ति खुद को बड़े बुजुर्गों से बड़ा साबित करने का प्रयास करने लगता है। वह बुजुर्गों का सम्मान नहीं करता और किसी न किसी कारण से बड़े बुजुर्गों का मजाक उड़ाता है। यह लक्षण मनुष्य के अंदर पितृ दोष के कारण ही प्रकट होता है। मनुष्य को कभी अपने बड़े बुजुर्गों का अनादर नहीं करना चाहिए, ऐसा करने पर पितृ दोष का ही सामना करना पड़ता है। इतना ही नहीं, शास्त्रों की मान्यताओं के अनुसार पैर घसीट कर चलने की आदत भी ये प्रदर्शित करती है कि वह व्यक्ति पितृ दोष से पीड़ित है। पितृ दोष के पीड़ित होने के साथ ही इस आदत से वह इंसान राहु और शनि को भी क्रोधित करता है, जिससे उस इंसान को पितृदोष के साथ ही ग्रह दोष से भी जूझना पड़ता है। शास्त्रों की माने तो यह पांच आदतें जिन इंसानों में होती है वह इंसान पितृदोष से पीड़ित होते हैं।
जिस कारण इन मनुष्यों को अपने पितृदोष का निवारण जल्द से जल्द करवा लेना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार जो व्यक्ति पितृदोष से पीड़ित होता है, उसे अप्रत्याशित समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसलिए पितृदोष को शांत करने के लिए अपने पूर्वजों का श्राद्ध कर्म ठीक रूप से संपन्न करना चाहिए। चाहे वो अपने जीवन में कितने भी व्यस्त हो, उन्हें आश्विन कृष्ण अमावस्या को अपने पूर्वजों का श्राद्ध अवश्य करना चाहिए। इसके अलावा पितृदोष को शांत करने के लिए श्राद्ध पक्ष में अपने पितरों का श्राद्ध अवश्य करना चाहिए। इसी के साथ प्रत्येक गुरुवार को पीपल के पेड़ में जल चढ़ाकर पीपल की सात परिक्रमा करने से पितृदोष में राहत प्राप्त होती है। अगर पितृदोष के कारण संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है तो पीपल पर कुमकुम और तिल अवश्य चढ़ाए। इससे संतान की प्राप्ति और जीवन के सभी दुखों का निवारण होता है। कई बार पितृ दोष के कारण विवाह कार्य में बहुत सी कठिनाई आती है। इसके निवारण हेतु पितरों की शांति के लिए शांति पाठ अवश्य पढ़े। इससे पितृ प्रसन्न होते हैं और उनका आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होता है। अगर बहुत समय से आपके जीवन में धन का अभाव हो रहा है तो अवश्य पितृ आपसे दुखी हो सकते हैं। इसके निवारण हेतु हर रोज एक रोटी गाय को और एक रोटी कुत्ते को अवश्य खिलाए। इससे पितृ दोष से मुक्ति का मार्ग खुल जाता है। दोस्तों, बहुत बार कुछ लोग अपने पितरों का या उनकी तस्वीर का अपमान कर देते हैं। उनकी तिथियां या श्राद्ध का पालन सही तरीके से नहीं करते हैं, जिससे उनके पितृगण उनसे नाराज हो जाते हैं। पितरों के दुखी होने से अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इसीलिए भूल से भी अपने पितरों का अनादर नहीं करना चाहिए। इसके अलावा garud puran में भगवान shri krishna कहते हैं कि पितृ दोष से मुक्ति के लिए मनुष्य को श्राद्ध पक्ष में घर की दक्षिण दिशा में घी का दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से पितृ दोष समाप्त होते हैं और मनुष्य को उसके पूर्वजों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से garud puran में pitra dosh mukti ke upay बताए गए हैं। क्या आपके अंदर भी ऐसे लक्षण है तो कमेंट में अवश्य बताएं। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें। कमेंट में जय Shri krishna अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।